Hey guys, welcome back to the channel और स्वागत है आप सबका एक और नई video में। इस video में हम बात करने वाले हैं newsoftheweek की कि क्या कुछ पिछले हफ्ते जो है ऑटोमोबाइल्स में नया आया। तो शुरुआत करते हैं हम Tata Motors ने। Tata Motors ने अपनी एसयूवीज़ का एक नया एडिशन लॉन्च किया है जिसको नाम दिया है उन्होंने जेट एडिशन, जिसमें हमें एक नया कलर देखने को मिला है और थोड़ी बहुत इंटीरियर की थीम भी चेंज हुई है। अगर एसयूवीज़ की बात करूं तो ये जेट एडिशन जो है हमें नेक्सॉन में देखने को मिलेगा, नेक्सॉन ईवी में देखने को मिलेगा, टाटा हैरियर में देखने को मिलेगा एंड टाटा सफारी में देखने को मिलेगा। कलर थीम की बा, बात करूं तो थोड़ा सा ब्राउन टाइप इसका कलर दिया गया है बाहर से, और इंटीरियर थीम की बात करूं तो बीज कलर थीम इसमें दी गई है। और इसके वेरिएंट्स की बात करूं तो इस जेट वेरिएंट इस जेट एडिशन में जो है आपको दो वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे, XZ and XZ plus. Nexon, Nexon EV, Tata Harrier and Tata Safari जो है इन दो वेरिएंट्स के साथ जेट एडिशंस में आप जो है परचेस कर सकते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ जो है वो है महिंद्रा की तरफ से। महिंद्रा की थार जो है काफ़ी रफ एंड टफ एसयूवी और 20 लैक्स के बजट में बात करें तो काफ़ी कैपेबल ऑफ रोडिंग एसयूवी हमें वो नज़र आती है। तो हमें वो स्पाइड टेस्टिंग हुई, यानी कि उसके स्पाइड शॉट्स जो हैं वो दिखे हैं। फाइव डोर थार जो है हो सकता है जल्दी लॉन्च करे महिंद्रा, जिसकी थोड़ी सी व्हील बेस जो है वो लंबा हो सकता है। जाहिर सी बात है कि अगर उसमें फाइव डोर्स दिए जा रहे हैं तो उसकी लेंथ भी जो है वो भी इंक्रीज़ की जाएगी। अगर उसके प्लेटफॉर्म की बात करूं तो हो सकता है स्कॉर्पियो एन वाला सेम प्लेटफॉर्म उसमें यूज़ किया जाए और उसके सस्पेंशन थोड़े से और सुधारे जाएं, क्योंकि अगर हम राइड क्वालिटी की बात करें तो ऑन रोड जो है यानी कि हाईवे पे बिल्कुल उसकी राइड राइड क्वालिटी अच्छी नहीं है। तो हो सकता है राइड क्वालिटी उसकी और भी बेहतर की जाए फाइव फाइव डोर थार में। नेक्स्ट न्यूज़ की बात करें तो वो है मारुति सुजुकी की तरफ से। मारुति सुजुकी की जल्दी जो है कोई नई क्रॉसओवर कार आ सकती है जो कि बेलिनो पे बेस्ड है। बेलिनो जो है काफ़ी टाइम पहले यानी कि 2017 में उसका एक आर एस वर्जन आया था, यानी कि उसमें 1.0 लीटर का आपको टर्बोचार्ज इंजन देखने को मिलता था जो ऑलमोस्ट प्रोड्यूस करता था 100 पी एस की पावर, लेकिन वो डिसकंटिन्यू कर दिया गया था क्योंकि उसके सेल्स फिगर जो थे वो इतने ज़्यादा अच्छे नहीं थे। तो अब हो सकता है मारुति सुजुकी एक नया क्रॉसओवर कार लाए जो कि बेलिनो पे बेस्ड हो। अभी फ़िलहाल जो है बेलिनो 1.2 लीटर इंजन के साथ आती है जो कि ऑलमोस्ट 90 पी एस की पावर प्रोड्यूस करता है उसका इंजन और 113 न्यूटन मीटर ऑफ उसमें टॉर्क प्रोड्यूस होता है। दो दोनों में आती है, ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों में ही हमें देखने को मिलती है। तो हो सकता है क्रॉसओवर भी जो है थोड़ी सी लंबी कर दी जाए, आ, बस हालांकि उसमें जो है इंजन सेम रहे और हो सकता है मारुति अपना टर्बो चार्ज इंजन भी उसमें वापस ले आए, जो कि वही फिर से प्रोड्यूस करेगा ऑलमोस्ट 100 एंड 110 PS की पावर। नेक्स्ट न्यूज़ जो है वो है Hyundai की तरफ से। काफ़ी टाइम पहले जो है हमें Hyundai आई ट्वेंटी का एन लाइन वर्जन देखने को मिले मिला था और कुछ टाइम पहले जो है Hyundai venue का एक फेसलिफ्ट हमें नज़र आया था। अगर आपको फेसलिफ्ट के बारे में जानना है, उसका वॉक अराउंड देखना है, तो हमारे चैनल पे जाके आप आई बटन में मैं लिंक डाल रहा हूँ, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। तो उसी Hyundai venue facelift का जो है Hyundai ने एन लाइन वर्जन लॉन्च कर दिया है। उसकी बुकिंग जो है वो स्टार्ट हो गई है, लेकिन लॉन्च जो है वो ऑलमोस्ट सिक्स सितंबर को होगा। प्राइस जो है तभी आएंगी। और इसमें अगर एक्सपेक्टेशंस की बात की जाए तो बेटर सस्पेंशन हमें देखने को मिलेगा, यानी कि स्टिफर सस्पेंशन देखने को मिलेगा, नया एग्जॉस्ट नोट हमें देखने को मिलेगा और स्टीयरिंग फीडबैक जो है वो थोड़ा सा बेटर हमें देखने को मिलेगा ताकि एक स्पोर्टियर फील आ सके। कलर्स की बात करूं तो इसमें हमें फाइव कलर ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, जैसा कि हमें Hyundai i20 N line में देखने को मिले थे। स्पेशली उसका जो ब्लू कलर हमें नज़र आया था वो काफ़ी सुंदर लगता है रोड पे चलता हुआ। तो सेम जो है हमें Hyundai N line में भी देखने को मिलेगा। अगर इसके इंजन ऑप्शंस की बात करूं तो हो सकता है सिर्फ एक इंजन ऑप्शन हमें देखने को मिले, जो कि होगा टर्बो चार्ज इंजन, जो कि वन लीटर सीसी का है और लगभग प्रोड्यूस करता है हंड्रेड एंड टेन पी एस की power. Next news of the week की तरफ चलें तो वो है मॉरिस गैराज की तरफ से, यानी कि एमजी की तरफ से। काफ़ी टाइम पहले जो है फॉर्च्यूनर का एक राइवल लॉन्च किया था एमजी ने, यानी कि MG Gloster. MG Gloster में हमें उस टाइम काफ़ी सारे फीचर्स देखने को मिले थे, यानी कि पैनारोमिक सनरूफ, मसाज फंक्शंस और एडैस लेवल वन, जो कि फॉर्च्यूनर में हमें दूर दूर तक देखने को नहीं मिलते। लेकिन स्टिल फॉर्च्यूनर की सेल्स को MG Gloster जो है बीट नहीं कर पाई थी। तो MG जो है जल्दी यानी कि इकतीस अगस्त तक जो है MG Gloster एक नया एडिशन लॉन्च होने वाला है, यानी कि न्यू फेसलिफ्ट MG की तरफ से हमें देखने को मिलेगा ग्लॉस्टर का, जो हमें थोड़े बहुत कॉस्मेटिक चेंजेस दे सकता है और हो सकता है एडैस लेवल भी इसमें इंक्रीज़ हो जाए, एडैस लेवल टू हमें देखने को मिले। अगर आपको एडैस लेवल्स जानने हैं कि एडैस लेवल्स में फ़र्क क्या होता है तो मैं आई बटन में लिंक डाल रहा हूँ, आप वहाँ पे जाके एडैस लेवल्स के सारे फीचर्स जो हैं देख सकते हैं कि एडैस लेवल ज़ीरो में क्या होता है और एडैस लेवल फाइव में क्या एक्स्ट्रा आ जाता है। तो MG जो है अपने ग्लॉस्टर का फेसलिफ्ट जल्दी लाने वाला है, जिसमें थोड़े बहुत हमें एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिलेंगे, थोड़े बहुत कॉस्मेटिक चेंजेस देखने को मिलेंगे और हो सकता है कि शायद अब ये फॉर्च्यूनर की सेल्स को बीट कर पाए। Next news of the week की तरफ बढ़े तो वो है Lamborghini की तरफ से। Lamborghini ने अपना यूराकेन का एक टेक्निका वर्जन जो है इंडिया में लॉन्च किया है, जो कि ऑलमोस्ट कॉस्ट करता है आपको 4.05 करोड़ एक्स शोरूम।
जो कि वी टेन इंजन के साथ आती है। आ, उसमें बात करें तो 5.2 लीटर का वी टेन इंजन आता है जो कि ऑलमोस्ट प्रोड्यूस करता है 560 पी एस की पावर और 7 डी सी टी ट्रांसमिशन के साथ वो आएगा, जो कि उसके रियर व्हील ड्राइव में पावर जाती है। ऑल व्हील ड्राइव नहीं है, ये रियर व्हील ड्राइव के साथ आती है। नेक्स्ट न्यूज़ जो है वो है मर्सिडीज़ की तरफ से। मर्सिडीज़ ने अपनी एक फ्लैगशिप सेडान यानी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है लॉन्च कर दिया है। ये मर्सिडीज़ का एक दूसरा इलेक्ट्रिक व्हीकल है, Mercedes E Q C fifty eight four matic. अब जो है इंडिया में लॉन्च हो चुकी है और इसके पावर की बात करूँ तो ऑलमोस्ट 765 पी एस की पावर प्रोड्यूस करता है। अगर इसके हम बैटरी पैक की बात करें तो ऑलमोस्ट हमें 107 किलोवाट का बैटरी पैक देखने को मिलता है। अगर हम इसके टॉर्क की बात करें तो 1020 न्यूटन मीटर हमें टॉर्क इसमें देखने को मिलता है। और थोड़े बहुत फीचर्स की बात करते हैं इसमें तो पैनारोमिक सनरूफ हमें देखने को मिल जाती है, कंप्लीट एलईडी एलईडी हेडलाइट का हमें सेटअप देखने को मिल जाता है। और जो इसकी रेंज है वो है लगभग 526 से 580 किलो, किलोमीटर तक की रेंज मर्सिडीज़ की ये इलेक्ट्रिक फ्लैगशिप सेडान जो है वो निकाल देती है। तो फ़िलहाल दोस्तों इस video के लिए इतना ही, मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट video में। नेक्स्ट video तक के लिए stay tuned, stay connected and till then drive safe.